कृष्ण और अर्जुन की कहानी महाभारत महाकाव्य के महत्वपूर्ण हिस्से में से एक है, जो कृष्ण और अर्जुन के महान दोस्ती और आदर्श योगदान की कहानी को प्रस्तुत करती है। महाभारत का कथा युद्ध के दौरान धर्म, कर्म और न्याय के महत्वपूर्ण मुद्दों पर आधारित है। अर्जुन कुरुक्षेत्र के युद्ध के प्रारंभ में आत्मसंकट में थे, क्योंकि वह युद्ध के दौरान अपने रिश्तेदारों, गुरुओं और मित्रों को विरोध करने के लिए तैयार थे। इस समय अर्जुन ने अपने मानसिक संकट को कृष्ण के साथ साझा किया और कृष्ण ने उसके मार्गदर्शन किया। कृष्ण ने अर्जुन को धर्म, कर्म और योग के महत्व के बारे में उपदेश दिया और उसे अपने कर्तव्य का पालन करने के लिए प्रोत्साहित किया। इसके परिणाम स्वरूप अर्जुन ने युद्ध के लिए तैयार होकर अपने दायित्वों का पालन किया और महाभारत के महासंघर्ष के दौरान महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। कृष्ण और अर्जुन की दोस्ती और आदर्श योगदान की इस कहानी ने हमें धर्म, उद्देश्य और आत्मा के महत्व के बारे में सीख दिया। यह कहानी महाभारत के महत्वपूर्ण अध्यायों में से एक है और भारतीय साहित्य और धर्म का महत्वपूर्ण हिस्सा है।